Hello students, class fifth math का हम एक टॉपिक देखेंगे आज, जिसका नाम है shapes and angles. तो सबसे पहले हम देखेंगे shapes. What is a shape? Shape क्या होता है? Shape is a geometrical figure made up of line segments. Shape क्या होता है? एक ज्योमेट्रिकल फिगर होता है, ज्योमेट्रिकल फिगर जो कि लाइंस लाइन सेगमेंट्स से बनता है। शेप एक ज्योमेट्रिकल फिगर होता है जो लाइन सेगमेंट से बनता है। हर कोई शेप जो होती है, चाहे वो राउंड हो, ओवल हो, ट्रायंगल शेप हो, वो सारी shapes जो है वो लाइन सेगमेंट से बनती है। उसके बाद आता है बेसिक ज्योमेट्रिकल shapes. जो बेसिक ज्योमेट्रिकल shapes हमारी मैथ्स में यूज़ होती हैं, हमें हर बार वो shapes जो है हमें यूज़ होती है मैथ्स में, वो कौन-कौन सी है? Circle, triangle, square, rectangle, pentagon. Five basic shapes है जो हमारी मैथ्स में, हमारे सब्जेक्ट में हमें यूज़ आती है। वो है circle, triangle, square, rectangle and pentagon. तो शेप, शेप क्या होता है? Shape is a geometrical figure जो कि लाइन सेगमेंट से बनता है। अगर आपको क्वेश्चन आए what is a shape, तो आप लिख सकते हो definition, shape is a geometrical figure made up of line segments. What are the basic geometrical shapes? Basic geometrical shapes कौन कौन सी होती है? Circle, triangle, square, rectangle, pentagon. उसके बाद हम देखेंगे सर्कल। सर्कल की शेप देखो आप कैसी होती है, एक ही लाइन सेगमेंट से बनती है जो कि राउंड शेप में होता है और इसको हम सर्कल बोलते हैं। दूसरा है ट्रायंगल। ट्रायंगल होता है एक, आप ट्रायंगल को ट्राई और एंगल भी बोल सकते हो। ट्राई मतलब थ्री, एंगल मतलब angles जो होते हैं, इसका मतलब थ्री angles. ट्रायंगल को हम थ्री angles भी बोल सकते हैं। ट्राई एंगल मतलब थ्री angles. इसमें क्या होता है, थ्री साइडेड फिगर होती है, तीन लाइन सेगमेंट से बनता है। आप इसको नाम भी लिख सकते हैं तीनों कोनों पे ए बी सी। तो तीन लाइन सेगमेंट से बनता है ए बी, बी सी और ए सी। थ्री साइड्स होती है इसमें और थ्री वर्टिसेस होते हैं या थ्री angles होते हैं। जो मैंने ब्रैकेट से इसमें बनाए हुए हैं फिगर के अंदर, वो तीनों क्या होते हैं, वो angles होते हैं। ट्रायंगल के थ्री angles भी आप बोल सकते हो या थ्री साइड्स भी बोल सकते हो। तो पहला सर्कल, दूसरा ट्रायंगल। और ट्रायंगल्स में अलग-अलग इसमें टाइप्स होती हैं, जैसे आइसोसेलेस ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो वो हम बाद में देखेंगे। लेकिन ट्रायंगल में क्या होता है, थ्री साइडेड फिगर या जिस फिगर के तीन angles हो। थर्ड है स्क्वायर। स्क्वायर में क्या होता है, फोर साइड्स होती हैं और फोर वर्टिसेस होते हैं। वर्टिसेस मतलब जहाँ लाइन सेगमेंट्स, दो लाइन सेगमेंट्स मीट करती हैं, जहाँ दो लाइन सेगमेंट्स आपस में जुड़ती हैं। <clears throat> जो कोने होते हैं इनके, वहाँ लाइन सेगमेंट्स मीट करती हैं, उनको हम बोलते हैं वर्टिसेस। वन टू थ्री फोर vertices और साइड्स कितनी हैं, फोर। तो स्क्वायर में क्या होता है, जो चारों साइडें होती हैं वो चारों साइडें इसमें इक्वल होती है। जब आपको कोई बोलेगा आप <clears throat> square figure draw करो, तो स्क्वायर फिगर आप ड्रॉ करो, अगर आपको वो एक मेजरमेंट दे देता है कि फोर सेंटीमीटर का स्क्वायर होना चाहिए, तो अगर आपको पता चला कि फोर सेंटीमीटर, तो मतलब सारी साइड्स जो है वो फोर सेंटीमीटर की होंगी, सारी साइड्स फोर सेंटीमीटर की होंगी। कुछ बॉक्सेस आपने देखे होंगे, उस वो उनकी जो साइड्स होती हैं वो सारी बराबर होती हैं, फोर साइड्स फोर वर्टिसेस और सारी साइड्स आपस में बराबर होती है। अगर एक साइड फोर सेंटीमीटर होगी या एक साइड थ्री सेंटीमीटर होगी तो सारी साइड्स थ्री सेंटीमीटर की होंगी। उसके बाद आता है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल मतलब फोर साइडेड फिगर ये भी होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें जो है अपोजिट साइड जो होती हैं, एक दूसरे के सामने जो साइड्स होती है वो बराबर होती है, ना कि चारों साइडें बराबर होती है। स्क्वायर में क्या होता है, चारों साइड्स बराबर होती है, और रेक्टेंगल में क्या होता है, जो एक दूसरे के सामने जो साइड्स हैं, अपोजिट साइड्स हैं, वो बराबर होती हैं। जैसे मैंने इसमें डैश डाला है वन टू थ्री फोर, तो वन और थ्री आपस में आ, बराबर है और टू और फोर आपस में बराबर है, तो इसको भी फोर साइडेड फिगर बोलते हैं हम। फोर साइड्स इसकी भी होती है, लेकिन स्क्वायर में चारों साइड्स बराबर होती है और रेक्टेंगल में अपोजिट साइड्स बराबर होती है। पेंटागन क्या होता है, पेंटागन मतलब फाइव साइडेड फिगर, जिस फिगर में पांच साइड्स हों, पांच लाइन सेगमेंट्स हों, उसको हम बोलते हैं पेंटागन। इसमें पांच angles भी होते हैं, पांच साइड्स भी होते हैं, पांच वर्टिसेस भी होते हैं। तो ज़रूरी नहीं है पेंटागन में कि सारी साइड्स बराबर हों, कुछ साइड्स बराबर हो सकती है, कुछ अलग हो सकती हैं, तो इसलिए हम इनको बोलते हैं पेंटागन। पेंटागन मतलब फाइव साइड्स। तो आ, सर्कल एक ही लाइन सेगमेंट से बनता है, इसका रेडियस होता है, इसका डायमीटर होता है। ट्रायंगल थ्री साइड फिगर, तीनों साइड्स इक्वल भी हो सकती है, नहीं भी हो सकती है। स्क्वायर फोर साइडेड फिगर, चारों साइड्स इक्वल होती हैं। रेक्टेंगल फोर साइडेड फिगर, दो अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, जो आमने सामने साइड्स है वो इक्वल होती है। पेंटागन फाइव साइडेड फिगर, पांच लाइन सेगमेंट्स होती हैं, लेकिन पांचों साइड बराबर हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो ये हमने देख लिया आज शेप क्या होता है और बेसिक ज्योमेट्रिकल shapes कौन-कौन सी होती हैं। बाकी हम देखेंगे नेक्स्ट।